नमस्कार, मैं हूं Kavita. एक तरफ जहां Modi सरकार जनता के बीच जाकर अपनी उपलब्धियां गिना रही है, तो वहीं विपक्ष तीखे हमले कर रहा है। लेकिन इन सब के बीच Bsp Supremo Mayawati ने यह तक कह दिया है कि Modi सरकार की उलटी गिनती शुरू हो गई है। उन्होंने क्या कुछ कहा, आइए आपको सुनाते हैं।
को अपने सरकार के 4 वर्ष पूरे होने पर जश्न मनाने का और उस जश्न पर करोड़ों करोड़ों अरबों रुपए खर्च करने का कोई भी अधिकार नहीं बनता है, जबकि सरकार को उस धन को वास्तव में जनहित व जन कल्याण के कार्यों पर ही खर्च करना चाहिए। और अब संक्षेप में, प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र Modi की सरकार हर स्तर पर देश की जनता की नज़रों में अभी तक सफ़ेद झूठ बोलने वाली सरकार ही साबित हुई है। इसके साथ ही सरकार ने अपने पूंजीवादी व तानाशाही निर्णयों के माध्यम से अपने पिछले 4 वर्षों के कार्यकाल में यहाँ की गरीब व मेहनत कर जनता को खूब छला भी है, धोखा भी दिया है उन्हें, जबकि वास्तव में ये सरकार केवल यहाँ मुट्ठी भर बड़े बड़े पूंजीपतियों व धन्ना सेठों के आगे ही नतमस्तक व दंडवत रही है, जिससे देश की बैंकिंग व अर्थव्यवस्था भी अब पटरी से उतरने के कगार पर खड़ी हो गई है, जिसकी वजह से देश की जनता काफ़ी ज़्यादा चिंतित है कि बैंकों में उसका पैसा सुरक्षित भी है कि नहीं। इसको लेकर देश की जनता काफ़ी ज़्यादा चिंतित भी है। इसके अलावा देश में हर जगह जीवन के हर क्षेत्र में छाई हुई व्यापक अव्यवस्था व अराजकता इस बात का प्रमाण है कि Bjp के राज का मतलब जंगल राज बन गया है। और अब यहाँ Bjp एंड कंपनी व आरएसएस वालों के लिए संविधान व कानून का अनुपालन करने का कोई मायने नहीं रह गया है, कोई अर्थ नहीं रह गया है। और अब उन्हें हर प्रकार के अनर्गल बयानबाजी व हर प्रकार के आपराधिक व गैर कानूनी कार्य करने की छूट दे दी गई है। इसके साथ ही कठुआ, जम्मू कश्मीर में कठुआ व आपके उत्तर प्रदेश में उन्नाव की नाबालिग किशोरी के साथ हुए बलात्कार के मामले को भी Bjp द्वारा अपने सत्ता के बल पर दरकिनार करने का भी असफल प्रयास लगातार किया गया है, जो महिला सम्मान के मामले में Bjp के चाल, चरित्र व चेहरे आदि को पूरी तरह से दर्शाता है।
वास्तव में श्री नरेंद्र Modi की केंद्र सरकार में देश की गरीब व मेहनत कश आम जनता एवं महिलाओं का जितना ज़्यादा शोषण व उत्पीड़न हुआ है, वह इससे पहले यहाँ कभी भी देखने को नहीं मिला है। इनकी चोरी व ऊपर से सीना जोरी भी देश के आधुनिक इतिहास में अभूतपूर्व व अप्रत्याशित दोनों ही हैं। और इतना ही नहीं, बल्कि Bjp व प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र Modi की सरकार की घोर वादा खिलाफी के कारण अब इनके भरोसे व प्रभाव में भारी कमी होने से सरकार का रुतबा भी काफी जाता रहा है। और अब इनके ही लोग अपने नेताओं की एक नहीं सुन रहे हैं। ये Bjp की सरकार की उल्टी गिनती शुरू होने का खास संकेत भी है। इसके साथ ही इनके एनडीए के सहयोगी दल भी अब एक एक करके पहले से ही अलग होते जा रहे हैं, जो अपने आप में ये बहुत कुछ साबित करता है कि Bjp के एनडीए सरकार का 4 वर्षों का कार्यकाल हर स्तर पर अत्यंत ही विफल व निराशाजनक रहा है। और अब अंत में मैं Bsp केंद्र यूनिट द्वारा आज लखनऊ में पार्टी के ऑल इंडिया की बुलाई गई बैठक के संबंध में भी ये कहना चाहूँगी कि आज की बैठक पार्टी में मूवमेंट के हित में, खासकर पार्टी में लोकतंत्र को और ज़्यादा मजबूत करने व पार्टी के जनाधार को भी बड़े पैमाने पर बढ़ाने के लिए हाल ही में पार्टी के संविधान में किए गए कुछ जरूरी संशोधनों की जानकारी देने तथा देश में जल्दी ही होने वाले लोकसभा आम चुनाव में व इससे पहले कुछ राज्यों में भी विधानसभा के होने वाले आम चुनाव में पार्टी का अच्छा रिजल्ट दिखाने के लिए कुछ जरूरी दिशा निर्देश देने हेतु बुलाई गई है, जिसकी पूरी जानकारी आपको अलग से प्रेस नोट के जरिए दे दी जाएगी। धन्यवाद। अब मीडिया बंधुओं से अपील है कि अब आप लोग चले जाएं। कुछ जरूरी दिशा निर्देश देने हेतु बुलाई गई है, जिसकी पूरी जानकारी आपको अलग से प्रेस नोट के जरिए दे दी जाएगी। धन्यवाद।
जिम्मेवार है। इसके साथ ही इन्होंने अपनी विपक्षी पार्टियों को कमजोर करने के लिए सरकारी मशीनरी का भी दुरुपयोग ऐतिहासिक तौर पर खूब किया है। ऐसी स्थिति में प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र Modi की सरकार को अपने सरकार के 4 वर्ष पूरे होने पर जश्न मनाने का और उस जश्न पर करोड़ों करोड़ों अरबों रुपए खर्च करने का कोई भी अधिकार नहीं बनता है, जबकि सरकार को उस धन को वास्तव में जनहित व जन कल्याण के कार्यों पर ही खर्च करना चाहिए। और अब संक्षेप में, प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र Modi की सरकार हर स्तर पर देश की जनता की नज़रों में अभी तक सफ़ेद झूठ बोलने वाली सरकार ही साबित हुई है। इसके साथ ही सरकार ने अपने पूंजीवादी व तानाशाही निर्णयों के माध्यम से अपने पिछले 4 वर्षों के कार्यकाल में यहाँ की गरीब व मेहनत कर जनता को खूब छला भी है, धोखा भी दिया है उन्हें।